सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नमस्कार दोस्तों, welcome to SWAAD SAFAR AUR ZINDAGI। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पनीर की बहुत ही स्पेशल रेसिपी पनीर पटियाला। ये हर नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट के फूड मेन्यू में ज़रूर अवेलेबल होती है। आप इसको रेस्टोरेंट स्टाइल पर एकदम घर पे बना सकते हैं। सेम टू सेम ये रेस्टोरेंट जैसी बनेगी, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने बाहर से ऑर्डर की है या घर पे बनाई है। बहुत इजीली ये बन जाएगी। तो चलिए फिर अब अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर प्याज ली है, कुछ काजू लिए हैं, अदरक लिया है, लहसुन है और हरी मिर्च है। ये दस बारह काजू है। इसके साथ मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिनको ऐसे क्यूब शेप में कट कर दिया है। इसमें टमाटर एकदम लाल कलर के लेंगे और इन सब सब्जियों को ऐसी रफली चॉप किया है, ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। अब एक पैन में मैं इन सबको डाल दूँगी। सबसे पहले मैं टमाटर डाल रही हूँ, इसके बाद मैंने बाकी जो सब चीज़ें ली हैं वो मैं इसमें डाल दूँगी। और इस पैन में मैंने कोई भी तेल घी वगैरह पहले से कुछ भी नहीं डाला है। इन सब्जियों को हमें बॉईल करना है। तो अब मैं इसमें लगभग आधा लीटर पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी भी मत करिए और बहुत कम भी मत करिए। इस सब्जी ये जो हमने ली है इनको हमें पंद्रह से बीस मिनट बॉईल करना है, जब तक हमारे टमाटर एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। इसमें मैं आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और इसके साथ मैं इसमें एक चम्मच तेल डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी और इसको पंद्रह से बीस minute medium to low flame में बॉईल होने दूँगी। अच्छी तरीके से इसको उबाल लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से उबल गया है, पानी बहुत कम रह गया है और टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, काजू भी पक गए हैं। तो अब इसको ठंडा करने के लिए रख दूँगी और ये ठंडा हो गया है तो इसको एक मिक्सी के पॉट में इस पानी के साथ ही पीस लूँगी। इसका पानी हमें अलग नहीं करना है और इनके सब का जो पानी है वो पूरा सूख गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं और इसको एकदम फाइन हम पीस लेंगे। ये देखिए, एकदम स्मूथ इसका पेस्ट बन गया है। ये ऑरेंज कलर का बना हुआ है। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है। इसमें मैं एक चम्मच भर के ज़ीरा डाल रही हूँ। ज़ीरा थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से फ्राई होने देंगे। इसके साथ मैंने अदरक और लहसुन का इसमें पेस्ट डाला है। एक पूरा बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें अदरक लहसुन डाले हैं और कुछ लहसुन और अदरक पहले जो ग्रेवी बनाई है उसमें भी उबाल के पीस लिए हैं। इनको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये एकदम डिफरेंट स्टाइल की सब्जी है, बहुत टेस्टी बनती है। ये देखिए, अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ। ये एक बड़े साइज़ का प्याज था जिसको मैंने बहुत ही फाइन चॉप किया हुआ है। इसको भी इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कर देंगे।
धीरे धीरे इसको हिलाते जाएंगे और ये हो जाएगी। अभी अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है तो अब इसमें मैं आधा चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और एक चम्मच भर के मैं इसमें धना डालूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। ये अच्छे से हो गई है तो उसमें एक चम्मच मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। ये किचन किंग मसाला है, आप घर पे जो भी गरम मसाला यूज़ करते हैं आप वो डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ डाला है और इनको अच्छी तरीके से पकाना है। टमाटर के साथ ही मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी, इससे जो टमाटर है वो फास्ट कुक हो जाते हैं। और पहले से मैंने कुछ भी नमक नहीं डाला था तो सारा नमक यहीं पे डालूँगी। अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक डालिए जितनी आप सब्जी बना रहे हैं। इसको भी थोड़ी देर के लिए इसका कैप लगा के पकने दूँगी। टमाटर अच्छी तरीके से हमें कुक करने हैं। ये अच्छी तरीके से पक गए हैं टमाटर, चम्मच से दबाने में दब रहे हैं। तो अब मैंने जो पहले पेस्ट बना के रखा था वो मैं इसमें डाल दूँगी। इस पेस्ट को अगर आप चाहें तो छान भी सकते हैं, मैंने नहीं छाना, वैसे ये बहुत अच्छा पिसा हुआ है। अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे दोनों चीज़ें। पनीर पटियाला बनाने की सबकी अपनी अपनी स्टाइल है, रेसिपी है। मैं इसी तरीके से बनाती हूँ और बिलीव मी ये बहुत टेस्टी बनता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे कहने पे। अब इसका पानी काफ़ी सूख गया है और इसका कलर भी चेंज होने लगा है। अभी हम इसे थोड़ा और पकाएंगे जब तक हमारा जो तेल है वो पूरा ना छूटे, साइड्स में पूरा तेल आने लगेगा तब तक हमें इसे अच्छी तरीके से भूनना है। आधा चम्मच मैं इसमें कसूरी मेथी डाल रही हूँ हाथों से क्रश करके, इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके साथ मैं इसमें एक बड़ा चम्मच भर के केचप डाल रही हूँ। ये टमाटो केचप है, अगर आप चाहें तो टमाटर सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। आपके पास घर में जो भी अवेलेबल हो आप वो डालिए, पर डालें ज़रूर। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हल्की सी स्वीटनेस आ जाती है, वो बहुत अच्छी लगती है खाने में। और सब्ज़ी का जो कलर है वो भी बहुत अच्छा हो जाता है। तो इसको मैं डाल दूँगी और थोड़ी देर के लिए मैंने फिर से ढक्कन लगा दिया था। अब जो कढ़ाई है उसके साइड से तेल छूटने लगा है, मतलब ये मसाला अच्छी तरीके से भून रहा है। तो इस टाइम पे मैं इसमें एक चम्मच भर के बटर डालूँगी। इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अगर आप चाहें तो बटर की जगह जो देसी घी होता है वो भी डाल सकते हैं, पर बटर का ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी और एक बार फिर से इसका ढक्कन लगा दूँगी। इसको ढाक ढाक के पका रही हूँ क्योंकि इससे बहुत छींटे आ रहे हैं बाहर।
ये देखिए, ये अच्छी तरीके से भुन गई है, एकदम तेल छोड़ दिया है और बहुत अच्छी खुशबू इस सब्ज़ी से आने लगी है इस टाइम पे। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। हम इसमें एक्स्ट्रा कोई भी पानी ऐड नहीं करेंगे, ये सब्ज़ी इसी तरीके से बनती है। अब मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर लिया था, उसको मैंने क्यूब शेप में कट कर दिया था, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। पनीर का जो साइज़ है, शेप है, ये अकॉर्डिंग टू आपकी अपनी जो चॉइस होती है उसके हिसाब से डालिए, जैसी आपको पसंद हो, बड़ी छोटी। मैंने क्यूब शेप में कट किया हुआ है, इसको भी इसमें डाल दूँगी मिक्स करके। फिर से इसका ढक्कन लगा दूँगी ताकि जो पनीर है वो मसाले में अच्छी तरीके से भुन जाए, मसाला उसमें मिक्स हो जाए। एक मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है। आप साइड्स में देख सकते हैं पूरा तेल इसने छोड़ दिया है सब्जी ने, और इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। एक परफेक्ट कलर इसमें आ गया है इस टाइम पे, और ये ऐसे ही रहेगी। इसमें पानी ऐड मत करिए, पानी ऐड करेंगे तो इसका जो ग्रेवी है वो ख़राब हो जाएगी, ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा खाने में। इस टाइम पे मैं इसमें एक चम्मच क्रीम ऐड कर रही हूँ, ये फ्रेश क्रीम है। अगर आपके पास ये घर पर है तो ज़रूर डालिए, और नहीं है तो आप अपने दूध की मलाई इसमें डाल दीजिए, दोनों सेम काम करती है। और इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी। बस हमारी सब्ज़ी बनकर एकदम रेडी है। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। लास्ट में मैं इसमें कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दूँगी। ये देखिए हमारी बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार है। थोड़ी सी क्रीम मैंने ऊपर से डाल दी थी। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कितनी अच्छी बनी हुई है, एकदम रेस्टोरेंट जैसी ये बनी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।